हेलो स्टुडेंट्स क्लास 10 से चैप्टर 12 एरिया रेलेटेट टू सर्कल्स एन्सियार्टी बुक के कोडिंग एक्ससाइट 12.3 का रिमेनिंग कोश्चन जो पेज नंबर 237 है 11 टू और यह इस चैप्टर की हमारी 6 वीडियो है कोश्चन नंबर 11 गिड़ करते हैं ओनी स्क्वाइर हैंड कर्चीफ 9 सर्कल्स डिजाइन इच ओप रेडियास 7 सेंटिमेटर और मैट सी फिगर 12.39 12.39 में एक हमारे पास स्क्वाइर शेप में हैंड कर्चीफ है इसमें 9 स्क्वाइर डिजाइन रखे आगें सभी की रेडियास 7 सेंटिमेटर हैं फाइंड एरिया ओफ रिमेंग पॉर्श रिमेंग बिन जो हमारे पास अंसे डिजाइन पॉर्शन है उसका एरिया निकालना है रब डियाग्राम स्केज करते हैं क्या का एक हमारे पास इसक कर चिप जिसमें 9 सरकल ड्रा किये गए हैं सेम रेडियस के हैं इस तरह से सभी के रेडियस दी है सेवन से एंटेमटर और यह सरकल डिजाइन फोर्म में रिमेंग पॉर्शन यह रिमेंग पॉर्शन का इर्याज निकालना है क्या हैगा एरिया ओफ स्क्वार ए बी सी डी माइनस एरिया ओफ नाइन सरकल तो रिक्वार्ड एरिया हमारा आगया एरिया ओफ स्क्वार माइनस नाइन इंटू एरिया ओफ सरकल एरिया ओफ स्क्वार साइड इंटू साइड साइड इंटू साइड माइनस नाइन इंटू एरिया ओफ स्क्वार पायार स्क्वार और तो मेरे पास साइड मेरे पास नह प्विटर प्लस second circle diameter प्लस थर्ड स्थार्ट स्क्रावाइब टाउब डाइमेटर डाआम डमित रड्स रीडियिस रेडिया इंटू-2 दैत इस 14 प्लस-4 प्लस-4 तिन यानिकि साइड हमारी आ गई यहां यह फिर यह कहिए वन रेडियस, टू रेडियस, थर्ड, फॉर, फिफ्थ, सिक्स, छै रेडियस हमारी मिलकर के यहां, छै रेडियस मिलकर के हमारी यहां जो है, साइड ओफ दा स्क्वार बनाती है, तो कितने आगे 42, 42 into 42 minus 9 by 22 by 7, और स्क्वार 7 into 7, सिंप्लिफाई करेंगे, स्क्वार से इन्टेट, कॉस्टन बर 12, इन फिगर 12.30, 12.30 में डियागरम दिखा है, ओ, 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 ए, सी, बी, एक क्वाडरेंट है, ओ, फिस सरकल विद सेंटर, उ, उस सरकल का जिसा सेंटर, ओ है, रेडियस, 3.5 है, ओ, डी, यह हमारा, टो सेंटिमिटर दिया है, है, find the area of quadrant, area of quadrant निकालना है, रब डाइगराम इसकेज कर लेते हैं, एक बार, O, A, C, D, हमारा एक क्वाडरेंट है, O, A, C, B, हमारा एक क्वाडरेंट है, यह, point D, और यह हमारा सेंटिट पॉर्स है, क्या दिया है, O, D, 2 सेंटिमिटर, रेडियस, यह, फिर, O, B कही है, यह हमारी 3.5 सेंटिमिटर, जो की रेडियस के बराबर है, क्या दिकाला, area of quadrant, यह, सर, area of quadrant बड़ा असान, 1 by 4, pi r square कर लेंगे, 1 by 4, pi 22 by 7, r square, 3.5, 3.5, सिंप्लिफाइ करेंगे, square सेंटिट, next, second, का है, area of setting, area of setting, हमारा क्या आएगा, area of quadrant से area of triangle, O, B, D, घटा देंगे, area of triangle, O, B, D, O, B, D, हमारे right angle triangle, quadrant का triangle है, तो आजाएगा, area of quadrant, minus area of triangle, O, B, D, area of triangle, जो भी हमारा है, minus area of 1 by 2, base, O, B, into O, D, जो भी आएगा, minus 1 by 2, 3.5, into 2, cancel, जो भी आया था, 3.5, subtract करके, square centimeter आ जाएगा, question 13, in figure, 12.31, 12.31 यहाँ दिया है, O, A, B, C, एक square है, O, A, B, C, square है, is inscribed, किसके अंदर है, एक quadrant के अंदर है, O, P, B, क्यों, क्या कहाँ, एक quadrant, quadrant कुन सा है, O, P, O, P, ऑ, P, C, O, क्यों, हो, क्यों, इसके अंदर एक, square, A, B, C, O, एक, square है, O, A, यह साइड में दिया है, 20, одно, O, A, find the area of sided region, said region निकाला है, said region हमारा यह आ गया, तो क्या दिया है, जी, area of side region area of quadrant minus area of square area of square side into side मालूम है area of quadrant के लिए 1 by 4 1 by 4 pi r square radius हमें quadrant की मालूम नहीं radius हमारी क्या होगी अगर मैं इस square का एक diagonal ob मिला दूँ ob केक्वली हमारी radius होगी अब जब square तो o a 20 a b भी हमारा 20 cm होगा तो एक right triangle triangle o a b के लिए in triangle o a b क्या ob square is equal to pi ther गोर थोरम से pi ther गोर थोरम से ob square is equal to o a square plus a b square तो यहां से ob is equal to आया 20 under root 2 cm therefore Camid आब हमे आइ से एक से ऒर deg असे तो से अधब in यहान तो welcome तो आए सिर आया दिर यहा है आगो जागा, तो आफ अदिर आए आया आगो प्छ area of square area of quadrate 1 by 4 pi r square minus area of square side into side value put कर लेंगे 1 by 4 3.4 दिया है 3.14 दिया है पाई की वाल्यू 3.14 दिया है पाई की वाल्यू 3.14 सेंटेंट रांसर हमारा आ जाएगा नेक्स्ट कोशन 14 ऐसा जैसे हमने किया था कोशन सैकेंड डो साइल्फ कोशन साइकेंड की तरह सम कर लेंगे कोशन 15 इन फिगर 12.33 a b c is a quadrant a b c a b c quadrant है ओप सर्कलों प्रेडियस फॉर्टेन यानि के एसी हमारा फॉर्टेन एब भी हमारा फॉर्टेन है एंडे सेम सर्कल इस ड्रान विद बीचे डायमेटर बीची को डायमेटर लेक्स सेमी सर्कल ड्रा किया गया है फाइंड डायग्राम इसकेच करते हैं क्या का एक क्वाड्रेंट एक क्वाड्रेंट है और इसकी रिडियस दिये है फॉर्टेन सेंट यह भी हमारी फॉर्टेन सेंट एक बीसी को डायमेटर लेकर के बीसी क्या है बीसी एक बनता है अब राइट अंगल ट्रेंगल एबीसी एक राइट अंगल ट्रेंगल बन गया राइट अंगल ट्रेंगल का हाइप्रटेंस बीसी को डायमेटर लेकर के एक semi circle निकाला है यह radius निकाल लिए तो यह portion हमारा बचता क्या है जब इस semi circle का diameter BC है तो BC का half इसकी radius होगी तो पहले हम BC निकालेंगे in triangle ABC by the pythagast theorem BC square is equal to AC square plus AB square BC is equal to यहां से आ गया 14 अरू 2 cm therefore radius of the semi circle with diameter BC is equal to BC by 2 14 अरू 2 बई तो that is 7 अरू 2 center इस circle की radius हमारी ओ सेवन अरू 2 cm आ गई अब यह निकालना एरिया क्या आएगा किन portion से मिलकर के बना है एक यह यह कहिए अगर सेमी सर्कल से यह सेग्मेंट जो डबल सेड़ेड मैंने कर दिया सेमी सर्कल सेग्मेंट गटा दें यह सर नाव अरिया ओफ सेड़ेड रिजन इस वाल आ गया अरिया ओ सेमी सर्कल मैंने अरिया ओफ सेग्मेंट अरिया ओफ सेमी सर्कल वन बाइटू पायार स्क्वार माइनस एरिया ओफ सेग्मेंट एरिया ओफ क्वाड्रेंट से एरिया ओफ ट्रेंगल एरिया ओफ क्वाड्रेंट से एरिया ओफ ट्रेंगल वन बाइटू राइट अंगल ट्रेंगल हैं वन बाइटू बेस इन्टू हाइट यस सर देखो क्वाडरेंट से ट्रेंगल गटा दें तो आगया segment वेलु पुट करें वन बाइटू पाई दिया है क्या पाई नहीं दिया है 22 वाइट सेवन आर कितनी आई है दो इन्टू सेवन अन्डर पाई पायार स्कार अरे यह सर अब यह हमारा एरिया लुक्ष्ट है तो इस हमारी कितनी 14 वन बाइटू पाई 22 वाई सेवन इन्टू 14 इन्टू 14 कभी हां मिस्टेक से यह है रिडियस भी हम सेवन टू रख दें नहीं यह रिडियस हमारी किसकी है इस हमारी सेग्मेंट उसकी है क्वाड़न्ट किये और क्वाड़न्ट इस हमारी 14 माइनस वन बाइटू बेस 14 इन्टू हाइट भी हमारी कितनी है 14 सिंप्लिफाई करेंगे इसक्वार सेंट्यूंटर एरिया आ जाएगा लास्ट कोस्टन 16 16 कालकुलेट दा एरिया ओफ डेजाइन रेजन इन फिगर 12.34 त्री फॉर डाग्राम में दिखा गया है एक डिजाइन इसकरें निकालना है common between two quadrant of circle of radius 8 cm जो quadrant के बीच में है क्या कहा जो design दिखाया गया है एक quadrant ये quadrant फिर ये quadrant फिर ये quadrant इसका half कर दूं ये रिजन आ गया यानिकि इदर लाइन ड्राग कर दें ये रिजन आ इन दोनों का समी हमारा required आंसर होगा क्योंकि यहां डाग्राम ड्राग फिर दुबारा कर दें जो कोशन में दिया है कोशन में क्या दिया एक quadrant का ये quadrant और फिर इदर वादा यह निकालना है तो दो पॉर्शन से मिलकर बन जाएगा है दो पार्ट आगे फर्स्ट पार्ट जो कि यह है सैकेंड पार्ट जो कि यहां से बिलॉंग करता है तो यह हमारा एक क्या गया है सैग्मेंट जैसे कोर्शन 15 में किया था को हम आट्र प्रॅइंग्स यह हमारी एट住 है न्च यह यह une से एरियों में डिजाइन ऐसे हैं में दिजाइन कि और students मारे पास हैं क्या से ट्रेंगलक हमारे पास है ट्रेंगल का सब्तरट्रांक ट्वास audio of quadrant minus area of triangle twice area of quadrant 1 by 4 pi r square minus 1 by 2 base into height base into heights 2 1 by 4 pi 22 by 7 r square radius दिखा रिया 8 into 8 minus 1 by 2 base 8 height to be it simplify करेंगे स्क्वार से इंटेंट रा जाएगा इस तरह से हमारा चैप्टर 12 कंप्लेट होता है आगे करेंगे चैप्टर 13 थैंक्यू